Hey everyone, I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही झटपट से बनने वाली seafood recipe जो कि है Butter garlic prawn. यकीन मानिए ये इतनी डिलीशियस बनती है कि अगर आपने इसे एक बार बनाया तो आप इसे हर दूसरे दिन बनाओगे और यकीनन आप बाहर जा कर के तो prawn ट्राई करना भूल ही जाओगे। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ और बहुत कम खर्चे में आप घर पे ही बना सकते हो ये बहुत ही डिलीशियस prawn. तो वीडियो में मेरे साथ लास्ट तक ज़रूर बने रहें और रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फटाफट से आज मिलकर बनाते हैं घर में Butter garlic prawn. तो यहाँ मैं ले रही हूँ तीन पाव prawn, I mean seven hundred and fifty grams prawn है, जिसे अच्छे से मैंने क्लीन करा लिया था शॉपकीपर को ही बोल के। अब इसे मैरिनेट करेंगे। तो मैरिनेशन में मैंने डाला आधी छोटी चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर, एक चम्मच रेड चिली पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार और आधे नींबू का रस। अब इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और 10 से 15 मिनट हम prawn को इन मसालों के साथ मैरिनेशन के लिए छोड़ देंगे ताकि जो मसाले हैं वो अच्छे से इसके अंदर इसका फ्लेवर आ जाए। बहुत ही आसान रेसिपी है गाइस और इतनी फटाफट से बनती है कि आप 15 से 20 मिनट में ये बना करके रेडी करोगे। तो बस यहाँ पे prawn मैरिनेशन के लिए जा चुके हैं। अब इसको फ्राई करने के लिए मैं ले रही हूँ पैन। पैन में मैंने ऐड करा है वन टेबल स्पून ऑयल और मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ two to three tablespoon butter. Butter को अच्छे से हमें मेल्ट कर लेना है और उसके बाद जो हमने मैरिनेशन के लिए prawn रखा था उसे इस पे एक एक करके डालते जाएंगे और फिर हमें इसे उलट पलट करके अच्छे से फ्राई कर लेना है। prawn जो है वो बहुत जल्दी कुक होते हैं तो इसको हमें एक बैच को फ्राई करने में बस दो से तीन मिनट का समय लगेगा। जब आप prawn को डालें तो गैस की फ्लेम को आप मीडियम टू हाई पे ही रखें और बस एक मिनट के बाद ही हमें पलट करके दूसरे मिनट भी एक एक मिनट के लिए इसे कुक कर लेना है। कुक होते ही prawns जो है वो सिकुड़ जाते हैं। आप यहाँ देख सकते हो कि कैसे ये कॉइन की तरह हो गए हैं और बस ये शो करता है कि prawn जो है वो कुक हो चुके हैं। दो मिनट के अंदर ही आपका एक बैच रेडी हो जाएगा फ्राई हो करके। तो इस टाइम पे हम prawns को निकाल देंगे एक प्लेट में और फिर सेम प्रोसेस से हमें दूसरे बैच को भी फ्राई कर लेना है। मैंने यहाँ आज 750 ग्राम्स prawn लेकर मैं आई थी, जो कि क्लीन होने के बाद ऑलमोस्ट 500 टू 600 ग्राम्स के बीच में रही होगी।
तो दो बैचेस में मैं prawn को फ्राई करूँगी यहाँ पे। फ्राई करने में कुछ भी नहीं है, मीडियम टू हाई फ्लेम पे गैस को रखें और इसे बटर में हमें फ्राई कर लेना है एक एक मिनट के लिए उलट पुलट के। तो ओवरऑल एक बैच को फ्राई करने में आपको दो मिनट का समय लगेगा। जब कभी भी आपके घर में पार्टी हो या वीकेंड पार्टी हो या किटी पार्टी हो या कोई लेट नाइट आपको छोटी मोटी भूख लगी हो या फिर Evening snacks में भी आप इसे बना सकते हो, party starter में सर्व कर सकते हो। बहुत डिलीशियस रेसिपी है और सबको डेफिनेटली बहुत पसंद आएगी। prawn हमारे फ्राई हो चुके हैं। फिर सेम पैन में मैंने ऐड करा टू टेबल स्पून और बटर और उसके बाद मैंने यहाँ two tablespoon crushed garlic को ऐड करा, उसे एक बार अच्छे से मिक्स करा बटर के साथ और उसी के साथ मैंने इसमें ऐड करा one tablespoon chilli flakes. Chilli flakes और बटर और गार्लिक का कॉम्बिनेशन जो है वो बहुत लाजवाब लगता है। आप इसे किसी भी और रेसिपी में ट्राई करना, बहुत मज़ेदार फ्लेवर आता है। इसके बाद इसमें मैंने ऐड करा एक चौथाई चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर और two to three tablespoon chop किया हुआ फ्रेश coriander लीफ और उसी के साथ मैं ऐड कर रही हूँ फ्राई किए हुए prawns. इन सबको अब हमें अच्छे से एक बार मिक्स कर लेना है और कुछ सेकंड्स के लिए हमें सौटे कर लेना है बटर गार्लिक के साथ। बस हमें कुछ सेकंड्स के लिए यहाँ सौटे करना है, ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना। जब तक ये सौटे होते हैं, चलिए फटाफट से एक स्लरी तैयार करते हैं कॉर्नफ्लोर की। तो यहाँ मैं एक छोटी चम्मच कॉर्नफ्लोर ले रही हूँ और उसे थोड़े से पानी में अच्छे से मिक्स करके हमें इसे ऐड कर देना है हमारे prawns में। इस स्लरी को ऐड करने में के बाद जो prawn का टेक्सचर आएगा, जो इसमें आई I mean mean ये जो starter आज हम सर्व कर रहे हैं ये ड्राई starter है, तो इसमें जब आप कॉर्नफ्लोर की स्लरी डालोगे तो एक थिकनेस आती है उससे और इसका टेस्ट भी बहुत बढ़ के आता है। और इसी के साथ लास्ट में मैंने ऐड करा two more tablespoon butter, क्योंकि इस रेसिपी का ही नाम है butter garlic prawn. लास्ट में मैं ऐड कर रही हूँ टू टेबल स्पून lemon juice और बस इसे एक बार मिक्स करेंगे और हमारा butter garlic prawn बन करके रेडी है।
ये रेसिपी जितनी ही लाजवाब दिख रही है, यकीन मानिए ये खाने में उससे कहीं ज़्यादा लाजवाब बनी है। बहुत ही शानदार रेसिपी है और इतनी झटपट से बनती है कि अगर आपके पास prawns पहले से फ्रिज में रखे हो तो आप बड़े आराम से गेस्ट को सर्व कर सकते हो तुरंत में बना करके, और वो भी अमेज्ड हो जाएँगे कि घर में इतनी जल्दी से इतनी शानदार रेसिपी भी बन सकती है। अगर आपको मेरी वीडियो, मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं कल फिर मिलती हूँ आपसे। बाय बाय।